नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम here. मुझे लगता है कि इस संसार में प्रत्येक वर्ग का प्रत्येक प्राणी किसी न किसी हीन भावना से ग्रसित है। अब चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो या फिर छात्र हो। तो आज मैं यहाँ पे स्त्रियों से पहले शुरुआत करूँगी कि उनमें हीन भावना किस तरह से आती है। वैसे तो हीन भावना के बहुत से कारण होते हैं, कोई एक कारण से हीन भावना नहीं आती है, बहुत से कारण होते हैं। लेकिन स्त्रियों में सबसे मुख्य वो कौन सी बात होती है जिससे कि वो सबसे ज़्यादा उससे ठेस लगती है, हीन भावना सबसे ज़्यादा उससे पनपती है। तो मैं बात कर रही हूँ स्त्रियों की बदसूरती की। जी हाँ, ये उसका खुद का सोचा हुआ मतलब नहीं है कि वो खुद सोचती है कि मैं बदसूरत हूँ तो उसको अंदर हीन भावना आ जाती है। ऐसा नहीं होता है। ऐसा इसलिए होता है कि ये जो हमारा समाज है, ये संसार है, ये उसको पल पल याद दिलाता है कि तुम एक बदसूरत स्त्री हो। देखिए, बदसूरत होना कोई अभिशाप नहीं है, लेकिन ये जो समाज है ये पल पल हमको इस बात को याद दिलाता है कि तुम एक बदसूरत स्त्री हो। वो ये आकलन ही हमारा इस हिसाब से करता है, इस तुच्छ आकलन को हर एक वर्ग में बढ़ावा मिलता है। ऐसी बात नहीं है कि आप जो भी सोच रहे हैं बहुत ही प्रभावशाली हो, ऐसा नहीं है। लेकिन जब झुंड का झुंड उसी बात को सोचता है, उसी बात को समाज तक फैलाता है, तो फिर वो बात प्रभावशाली हो जाती है। हम जिस समाज में रहते हैं वो इस तुच्छ आकलन को बहुत महत्व देता है, जिससे हीन भावना का पनप जाना एक आम बात है। फिर चाहे वो स्त्री कितनी भी कार्यकुशल, व्यवहार कुशल क्यों ना हो। तो मेरा मानना है कि चाहे आप जितना अपने को समझा लो, बहला लो, लेकिन हीन भावना वहीं की वहीं रहती है और वो टस से मस नहीं होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि हम उसी समाज का हिस्सा हैं और हमारा बराबर उन समाज के लोगों से सामना होता रहता है। देखिए, कई चीज़ों के संयोजन से जो ये बदसूरती का खिताब बनता है, वो कई चीज़ों के संयोजन से प्रभावहीन भी किया जा सकता है।
एक स्त्री में इस बदसूरती का आधार तीन संयोजनों से बनता है। पहला है रंग, दूसरा है कद और तीसरा है उसका कट फेस। तो मैं स्त्रियों से ये कहना चाहती हूँ कि इस रंग को हराइए अपनी जोरदार इंग्लिश स्पीकिंग से। जी हाँ, अपनी बोलचाल इंग्लिश में, इंग्लिश के वर्ड ज़्यादा उसमें यूज़ करिए, सेंटेंसेस ज़्यादा यूज़ करिए, धीरे धीरे आपको इंग्लिश स्पीकिंग आ जाएगी और ये जो रंग भेद है इसको आप हराइए अपनी इंग्लिश स्पीकिंग से। आप देखती होंगी कि अफ्रीकन लेडीज़ जो होती हैं वो रंग में कितना उनका डल होता है, एकदम काला रंग होता है उनका और कट फेस भी सामान्य होता है। लेकिन अगर वो इंडिया में आ जाए तो सब उनको देख के हीन भावना ग्रसित हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि एक उनका स्ट्रॉन्ग फैक्टर है इंग्लिश स्पीकिंग और बहुत अच्छी इंग्लिश वो बोलती हैं। तो आप सोच लीजिए, इस रंग को आप हराइए, अपने अंदर गुण लाइए, इंग्लिश की बोलचाल शुरू करिए, बराबर उस पर वर्क करिए और एक दिन आप इस रंग को हरा देंगी अपनी इंग्लिश स्पीकिंग से। कद को हराइए अपने वैल्यूएबल पद से, यानी एक सम्मानजनक सर्विस जॉब। जी हाँ, जब आप एक हाई प्रोफाइल जॉब पा जाती हैं, चाहे वो गवर्नमेंट की हो चाहे वो प्राइवेट हो, तो आपको उस हाई प्रोफाइल में एक भारी भरकम सैलरी के साथ आपको अनेक सुख सुविधाएँ भी दी जाती हैं। आपको उपहार स्वरूप एक अच्छा बंगला, एक अच्छी गाड़ी, नौकर चाकर। फिर ये जो लंबे कद वाली स्त्रियाँ हैं या पुरुष हैं वो आपका इंटरव्यू लेती फिरेंगी। फिर आपको अपने कद को लेकर कोई हीन भावना नहीं पनपेगी, बल्कि सामने वाला हीन भावनाग्रस्त होगा जो आपसे लंबा होगा। यानी पद, कद से पद ज़्यादा वैल्यूएबल होता है, ये जान लीजिए। कट फेस को हराइए अपने सौम्य और सुंदर पहनावे से। जी हाँ, ऐसा होता है कि आप उस वक्त जब एक बहुत ही खूबसूरत एक जो हीरोइन होती हैं, बहुत ही सुंदर होती हैं, बहुत ही ग्लैमरस होती हैं, और उनके जब सामने एक आईएएस पीसीएस स्त्री आ जाती है अपने सुंदर सौम्य साड़ी में या सूट के पहनावे में, तो उनका चेहरा देखने लायक होता है। वो कहीं आपके सामने कहीं भी नहीं टिकती हैं।
आपकी एक पैर की छोटी सी उंगली के बराबर भी नहीं होती हैं। सोचिए कितना अंतर आता है। एक अच्छा पद आपको एक सुंदर सौम्य पहनावे के साथ, आपके कद, आपके कट फेस, आपका रंग, सबको वो हरा देता है। और मेरा यकीन मानिए कि इस हंड्रेड परसेंट की हीनता को आप नाइन्टी नाइन परसेंट तक कम कर चुकी होंगी। बचा एक परसेंट तो उसको रहने दीजिए, वो आपको इन उपलब्धियों को निभाने के काम में आएगा। अब आप कहेंगी कैसे? तो वो ऐसे कि ये एक परसेंट आपको हर दिन, हर घंटे, हर पल आपको याद दिलाएगा कि हाँ, आपने जो ये उपलब्धियाँ, आपने जो ये पुरस्कार बनाया है अपने लिए, वो आपको प्रतिदिन संभालना है। अगर ये एक परसेंट भी नहीं रहेगा तो आप भूल जाएंगी, अपनी इन उपलब्धियों को भूल जाएंगी, इस पे ध्यान नहीं देंगी और धीरे-धीरे ये आपकी धूमिल होती जाएगी। तो एक परसेंट की हीनता तो रहने दीजिए, वो आपकी पॉजिटिविटी है, तो वो आपको संभाले रखेगी आपकी पूरी उम्र तक। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। So thank you watching.